हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का Basic Siksha के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। BHU के काउंसलिंग बोर्ड की तरफ से, BHU की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिस आया है आपके लिए। आज आना तो चाहिए था काउंसलिंग का पहले और दूसरे राउंड का रिजल्ट, लेकिन आया आपके सामने अभी एक इंपॉर्टेंट नोटिस। तो जो नोटिस आया है वो मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या इन्होंने कहा है अपने इस इंपॉर्टेंट नोटिस के अंदर। तो देखिए, इनका जो सबसे पहला पॉइंट है, ये बोल रहे हैं कि the university has announce the counselling schedule and admission will be made accordingly. यानी कि जो यूनिवर्सिटी ने अपना काउंसलिंग का शेड्यूल जारी किया था, जिसमें राउंड वाइज डेट वाइज सब कुछ बताया था, वो वैसे ही चलेगा जो उन्होंने बोला था। यानी 3 और 4 तारीख को बोला गया था कि पहले और दूसरे राउंड का रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद एक एक करके राउंड वाइज आपकी काउंसलिंग रिजल्ट आएंगे एक एक करके, सबसे आखिरी में आपका मॉपअप राउंड आएगा। ठीक है, तो इन्होंने जो बोला था, कह रहे हैं कि उसी के हिसाब से काउंसलिंग का रिजल्ट एक एक करके राउंड वाइज आएगा। दूसरा पॉइंट सबसे जरूरी पॉइंट है उन बच्चों के लिए जो पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है जिनके पास, या जो पीडब्ल्यूडी कोटे से एडमिशन लेना चाहते हैं। तो जो बच्चे PWD candidates whose receive offer of admission shall have to appear before the medical board of BHU on और before tenth of August for verification. यानी कि जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं जिनको एडमिशन के लिए ऑफर लेटर मिलेगा, उनको BHU के मेडिकल बोर्ड के सामने 10 अगस्त या उससे पहले, 10 अगस्त या उससे पहले हाजिर होना पड़ेगा, पेश होना पड़ेगा। किसके लिए? अपने सर्टिफिकेट को वेरीफाई कराने के लिए। यानी कि उनके सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन होगा। वो कब होगा? 10 अगस्त, 10 अगस्त, हर हाल में आपको 10 अगस्त तक आना है और वेरीफाई कराना है, या उससे पहले भी आप करा सकते हैं। ठीक है, और जो चौथा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट हमारे मतलब का नहीं है, जो चौथा पॉइंट है वो क्या कह रहे हैं कि for admission only those candidates are being considered whose registration form is completed in all aspect. यानी कि उन्हीं का एडमिशन मान्य होगा या उन्हीं का फॉर्म एक्सेप्टेबल होगा जिन्होंने बिल्कुल सही सही फॉर्म भरा था, जो भी डिटेल दी थी वो करेक्ट दी थी, जबकि आपका करेक्शन विंडो भी ओपन किया गया था, फिर भी आप अपनी चीजों को करेक्ट नहीं कर पाए हैं, तो फिर उन बच्चों का जो फॉर्म है, जो एडमिशन है, वो निरस्त माना जाएगा, यानी उनको एडमिशन नहीं मिलेगा। और लिख रहे हैं कि किसी भी हाल में नहीं मिलेगा, यानी कि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी कंसीडरेबल नहीं है, यानी कोई भी आपकी बात नहीं सुनी जाएगी, क्योंकि उन्होंने अपना करेक्शन विंडो ओपन किया था इसीलिए कि आप अपनी चीजों को करेक्ट कर सकें। लेकिन खुश खुशखबरी यह है, जो बच्चे इस वंचित रह जाएंगे काउंसलिंग प्रक्रिया से, एडमिशन से, तो उनके लिए जो मॉपअप राउंड है उसमें उनको दोबारा रजिस्टर करने का मौका मिलेगा। However such candidates will have to chance to register for mop up round of admission only, यानी कि उनको केवल और केवल मॉपअप राउंड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल माना जाएगा, वो भी उनको रजिस्टर करना होगा। ठीक है, तो ये आपका चौथा पॉइंट और इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और दूसरा पॉइंट भी पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको कॉल लेटर आता है, आप अगर आपको एडमिशन लेटर आता है, तो आपको 10 अगस्त या उससे पहले पहले मेडिकल बोर्ड के सामने हाजिर होना पड़ेगा और अपने सर्टिफिकेट को वेरीफाइड कराना होगा। ठीक है, तो यही अपडेट थी जो बीएचयू की तरफ से अभी हमारे सामने आई है, उनके साइट पर अपलोड की गई है, लिखा है इंपॉर्टेंट नोटिस, तो उसको बताना जरूरी था। जो भी बच्चे आ, जिन भी बच्चों को ये ऑफर लेटर आता है, यानी कि उनको एडमिशन लेटर आता है, तो उनको 10 अगस्त से पहले पहले अपने पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट की जांच जरूर करवाने आना है, यानी कि उसको वेरीफाइड कराने जरूर आना है। क्लियर है? चलिए, तो यही अपडेट थी आज की जो मैं आपको बताने आया था। मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।